तीन नवंबर सोलह सौ पाँच ईस्वी को अकबर की मौत के आठवें रोज बाद उसका बड़ा बेटा मिर्जा नूरुद्दीन बेग मोहम्मद खान सलीम Jahangir आगरा के तख्त पर बैठा। Jahangir मुगल वंश का चौथा बादशाह था। तीस अगस्त पंद्रह सौ उनहत्तर ईस्वी को राजा भारमल की बेटी मरियम जमानी के गर्भ से पैदा हुआ। Jahangir एक अय्याश और आवारा किस्म का शराबी शहजादा था। बहरहाल उस दौरान मुगल साम्राज्य का शासन उत्तर पश्चिम में कंधार से लेकर भारत के दक्षिण पूर्व में बंगाल तक फैला था। इसका राजस्व लगभग पाँच करोड़ स्टार्लिंग सालाना था। ये वो दौर था जब कई युद्ध के बाद इंग्लैंड का खजाना लगभग खाली हो चुका था। अंग्रेज इस बात से भी परेशान थे कि पुर्तगालियों के साथ भारत के लंबे और मजबूत व्यापारिक संबंध थे। ऐसे में इंग्लैंड ने हिंदुस्तान में अपने आप को स्थापित करने और दक्षिण एशिया में व्यापार करने के लिए मुगल शासक Jahangir के दरबार में अपना एक दूत भेजा। जी हाँ, इंग्लैंड के राजा जेम्स प्रथम की ओर से व्यापार की अनुमति के लिए विशेष दूत के तौर पर सर Thomas Roe को हिंदुस्तान भेजा गया। इसके बाद क्या हुआ, आइए जानते हैं। भारत के साथ यूरोपियन देशों के व्यापार का हिस्सा बनने के लिए इससे पहले भी इंग्लैंड अपने कई मिशन मुगल दरबार में भेज चुका था। इससे उम्मीद के मुताबिक सफलता हाथ नहीं लगी। सन सोलह सौ एक से सोलह सौ तीन तक अंग्रेजों ने दक्षिण एशिया में प्रवेश कर लिया था। सबसे पहले ईस्ट इंडिया कंपनी ने सुमात्रा के बैंटम में अपनी व्यापारिक कोठी खोली। अंग्रेज बैंटम बाजार में ऊनी कपड़ों का व्यापार करते थे। जल्द ही वह अन्य एशियाई सामानों, विशेष रूप से भारतीय वस्त्रों के साथ व्यापार करने के लिए भारत की ओर से आकर्षित हुए। इस समय भारत में अपना समृद्ध वस्त्र बाजार था। आगरा, दिल्ली और लाहौर में मुगल साम्राज्य की रौनक थी। मुगल दरबार भव्यता और विलासिता से भरे पड़े थे। फिर सोलह सौ आठ में हेक्टर जहाज का कमांडर William Hawkins व्यापार की अनुमति के लिए मुगल बादशाह Jahangir के दरबार में गया। इस समय तक यूरोप के उनके प्रतिद्वंदी पुर्तगालियों का मुगल दरबार में दबदबा कायम हो चुका था। ऐसे में William Hawkins को मुगलों के साथ बिना किसी समझौते के ही वापस लौटना पड़ा।
हालांकि मुगल सम्राट Jahangir William Hawkins की तुर्की की समझ से काफ़ी प्रभावित हुए थे। ऐसे में अंग्रेजों को एक ऐसे शख्स की तलाश थी जो इंग्लैंड की ओर से मुगल दरबार में जाए और अपनी कूटनीतिक चालों से मुगल बादशाह को फंसा ले। इसके लिए ईस्ट इंडिया कंपनी ने सन सोलह सौ पंद्रह में सम्राट जेम्स प्रथम से मुगल दरबार में व्यापार के लिए एम्बेसडर भेजने की अनुमति प्राप्त कर ली। आखिरकार सर Thomas Roe को ब्रिटिश सम्राट का दूत बनाकर मुगल बादशाह Jahangir के दरबार में भेजा गया। सर Thomas Roe एक अनुभवी, दृढ़, साहसी और प्रबंध कौशल से भरा हुआ एक चालाक अंग्रेज था। वह अगले तीन सालों तक आगरा में ही रहा। इस दौरान इसने अपनी प्रतिभा के बल पर मुगल दरबार से पुर्तगाली प्रभाव को खत्म करने का काम किया। Thomas Roe ने दो फरवरी सोलह सौ पंद्रह को हिंदुस्तान के लिए अपनी समुद्री यात्रा शुरू की। जनरल विलियम किलिंग उनके बेड़े का कमांडर था। लगभग छह महीने की यात्रा के बाद वे सूरत के पास हिंदुस्तानी जमीन पर उतरे। यहाँ पहुंचने के बाद जनरल किलिंग ने सूरत के गवर्नर जुल्फिकार खान को इंग्लैंड के राजा के राजदूत के आगमन की सूचना का एक संदेश भेजा। थोड़ी देर बाद ही सही जुल्फिकार ने राजदूत का स्वागत करते हुए एक संदेश भेजा। उस दौरान किसी भी विदेशी के आगमन पर उसके जहाज, सामान और लोगों की तलाशी ली जाती थी। Thomas Roe को इस जांच से छूट दी गई। हालांकि गवर्नर इस बात पर जोर देता रहा कि मुगल तटों पर उतरने वाले प्रत्येक व्यक्ति की जांच करना उसका कर्तव्य है। बादशाह Jahangir के दरबार में दस जनवरी सोलह सौ सोलह को इनके व्यापार की अनुमति वाले सौदे पर सुनवाई हुई। Jahangir के विनम्र और दयालु स्वभाव से रो बहुत प्रभावित था। उसने अपनी डायरी में इस बात का जिक्र करते हुए लिखा है कि मुगल दरबार में किसी भी तुर्की या फारसी या अन्य किसी देश के राजदूत की तुलना में मुझे ज़्यादा महत्व दिया गया। हालांकि Thomas Roe को बादशाह व मुगल रईसों के विश्वास को जीतने में सालों लग गए। बावजूद इसके Jahangir ने Thomas Roe को व्यापार की पूर्ण रूप से अनुमति नहीं दी थी। Thomas Roe वास्तव में एक अड़ियल किस्म का इंसान था। उसकी नज़रों में मुगल कोर्ट के मानदंडों का कोई मूल्य नहीं था। मुगल संस्कृति रो के लिए पूरी तरह से विदेशी थी। वह अपने आप को बादशाह के बाद दूसरे नंबर का समझता था। इसका एक कारण यह भी था कि वह इंग्लैंड के राजा जेम्स प्रथम का शाही दूत था।
Thomas Roe Ottoman साम्राज्य से भी ज़्यादा की आबादी वाले हिंदुस्तान के सम्राट के दरबार में जा रहा था, जिसका दरबार दुनिया में सबसे भव्य और आलीशान था। सोलह सौ सोलह की शुरुआत में Thomas Roe आगरा पहुंचा। रास्ते में उसकी मुलाकात शहजादे खुर्रम से हुई। हिंदुस्तान की धरती पर Thomas Roe का पहला साल कुछ ज़्यादा कारगर नहीं रहा। न तो रो को खुर्रम पसंद था और न ही खुर्रम को रो एक आंख भाता था। बावजूद इसके अपने अपने लाभों के लिए दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए थे। रो के प्रति खुर्रम का व्यवहार कुछ अच्छा नहीं रहा था। रो ने खुर्रम को घमंड में चूर और एक गंवार के रूप में परिभाषित किया है। एक बार जब सूरत में मुगल अधिकारियों ने अंग्रेजों का माल जब्त कर लिया तो Thomas Roe ने शहजादे खुर्रम के पास माल को छोड़ने और अंग्रेजों पर दया दिखाने की गुहार लगाई। Thomas Roe ने मुगलों के भरोसे को जीतने के लिए बादशाह के सामने उचित न्याय करने का रोना रोया। उसने मुगल बादशाह और उसके फैसले के प्रति सम्मान जताते हुए अंग्रेजों के लिए रहम की भीख मांगी और दयनीय भाव और भाषा का इस्तेमाल किया। ऐसा एक नहीं कई बार किया गया। आखिरकार अपने सामने गिड़गिड़ाते Thomas Roe को देखते हुए प्रिंस खुर्रम ने अंग्रेजों के हक में दो फरमान जारी कर दिए। पहला, सूरत में अंग्रेजों को रहने की इजाज़त दी गई। दूसरा, माल के नुकसान के लिए सत्रह हजार मामूदी का भुगतान करने का आदेश दिया गया। इसके बाद सितंबर सोलह सौ सत्रह में शहजादे खुर्रम ने बंगाल में व्यापार के लिए रो को एक फरमान जारी किया। इसके तहत शाही प्रभुत्व के अंतर्गत कंपनी को मुफ्त विशेषाधिकार प्रदान किए गए। अगस्त सोलह सौ अठारह को रो के इंग्लैंड लौटने से छह महीने पहले सूरत में हिंदुस्तानियों के साथ पुर्तगालियों के झगड़े की खबर मुगल दरबार में पहुंची। Thomas Roe ने इस मौके को भुनाते हुए हिंदुस्तानी जहाज़ों को अंग्रेजी सुरक्षा देने की पेशकश के बदले विशेषाधिकारों को हासिल करने की योजना की। आखिरकार अंग्रेजों को इसका फायदा मिला और खुर्रम ने अंग्रेजों को अनुदान दे दिया। हालांकि अंग्रेजों की सभी मांगें नहीं मानी गई, लेकिन वह व्यापार के लिए पर्याप्त मुगल संरक्षण हासिल करने में सफल रहे। ताज़ा फरमान के अनुसार अंग्रेजों को व्यापार के लिए मुफ्त पहुंच की अनुमति दी गई। इंग्लैंड से आए अंग्रेजी माल पर कोई कस्टम शुल्क नहीं लगाया गया। बिना शुल्क के जवाहरात को देश में बेचा जा सकता था। बंदरगाह से गुजरने वाले अंग्रेजी सामानों पर किसी भी प्रकार के टोल को समाप्त कर दिया गया। वहीं पुर्तगालियों द्वारा हिंदुस्तानियों पर हमला करने के मामले में अंग्रेजों को भारतीयों की सहायता करने का आदेश दिया गया।
उन्हें कारखानों की स्थापना के लिए भवनों को किराए पर लेने के लिए कुछ प्रतिबंधों के तहत अनुमति दी गई। हालांकि उन्हें यह स्थानीय आवास खरीदना या बनाना अभी भी प्रतिबंधित था। साथ ही सूरत में हथियार ले जाने वाले अंग्रेजों की संख्या को सीमित कर दिया गया। हालांकि रो खुर्रम को इस बात का आश्वासन देने में सफल रहा कि सूरत में हथियारबंद अंग्रेज कोई गलती नहीं करेंगे या किसी को चोट नहीं पहुंचाएंगे। इसके बाद इस शर्त को भी लगभग समाप्त कर दिया गया। आखिरकार स्वतंत्र व्यापार की आज्ञा देकर मुगलों ने अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारने का काम किया। इससे मुगलों की भारत में जड़ें कमजोर होती चली गई और अंग्रेजों का वर्चस्व बढ़ता गया। भारत में मुफ्त व्यापार की अनुमति मानो अंग्रेजों के लिए लूट मचाने का एक लिखित आदेश था। अंग्रेजों ने इसी आदेश के बल पर हिंदुस्तान को सत्रह सौ उनचालीस में फारसी लुटेरा नादिर शाह से भी ज़्यादा लूटा। भारत के कुशल दर्जियों और बुनकरों द्वारा बनाए गए खूबसूरत डिजाइनों के कपड़ों की मांग पूरे एशिया में थी। जल्द ही इंग्लैंड के बाजारों में भी भारतीय कपड़े की मांग तेजी से बढ़ गई। यहाँ तक कि अंग्रेजों ने अपने नए कपड़ा उद्योग के लिए कई पैटर्न भारत से लिए थे। सत्रह सौ पचास तक कंपनी की बिक्री का साठ प्रतिशत हिस्सा भारतीय रेशम, कॉटन और कैलिको था। ये वो समय था जब भारत में अंग्रेजों का हस्तक्षेप बढ़ता जा रहा था, वहीं मुगलों की स्थिति कमजोर हो रही थी। अंग्रेजों ने मौके का फायदा उठाया और मुगल साम्राज्य के प्रति क्षेत्रीय ताकतों को उभारा और फिर संधि कर उन्हें अपने अधीन कर लिया। जल्द ही एक फलविहीन पेड़ की तरह कमजोर और बूढ़ा हो चला मुगल साम्राज्य उखाड़कर फेंक दिया गया। अठारह सौ अट्ठावन तक हिंदुस्तान में मुगल राजवंश की सत्ता समाप्त हो गई। जल्द ही कंपनी ने भारत की राजनीति में अपना स्थान पक्का कर लिया और इसी ने भारत को मुगलों के बाद अंग्रेजों का गुलाम बना दिया। दोस्तों, इस वीडियो के बारे में अपनी राय हमारे साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। दोस्तों, इसी प्रकार के इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो हिंदी भाषा में देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल historic screen को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबा दें, जिससे आपको हमारे लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों।